हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल Ramgarh Tech में। दोस्तों, आरपीएफ की तरफ से बहुत ही बड़ा खुशखबरी निकल कर आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, ऑल इंडिया के लिए जो वैकेंसी निकाला गया था उसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। जी हाँ, आज ही इसे एडमिट कार्ड को जारी कर दिया गया है और लॉगिन पेज इसका जो है ओपन हो चुका है। अब रहा सवाल कि कौन से जोन का एडमिट कार्ड डाउनलोड हो रहा है, तो आज के इस वीडियो में हम आपको पूरा अपडेट देंगे। आप देख सकते हैं यहाँ पर इसका लॉगिन आईडी आपको दिख रहा होगा। यहाँ पर देखिए राइट साइड में आपको लिखा हुआ है call letter login, registration number आपको डालना है और डेट ऑफ बर्थ डालना है। और एसआई और कांस्टेबल का जो पद पर बहाली होने वाला है, एग्जाम होने वाला है, उसका एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। आज ही के दिन सुबह 6 बजे 9 दिसंबर 2018 को इसका ऑफिशियली अनाउंस कर दिया गया है और इसका लॉगिन पेज खोल दिया गया है। तो जल्दी से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डालिए और डाउनलोड कर लीजिए। और साथ ही साथ बहुत ही बड़ा अपडेट भी निकाला गया है, कुछ इसमें सूचना भी जारी किया गया है। तो चलिए पूरा डिटेल में हम देख लेते हैं। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, इसे डाउनलोड करने के लिए मैं आपको वेबसाइट बता देता हूं और आपको दिखा भी देता हूं किस तरह से आपको डाउनलोड करना है, क्योंकि सभी लोग एक ही साथ इसे लॉगिन कर रहे हैं, जिस कारण इसका वेबसाइट जो है स्लो हो चुका है। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, आपको गूगल में जाकर R P F dot in लिखना होगा। तो चलिए हम लिख लेते हैं, R P F dot in लिख के आपको सर्च करना होगा। उसके बाद देखिए यहाँ फर्स्ट वाले पे आपको क्लिक कर देना, आरपीएफ रिक्वायरमेंट 2018, इस पे आपको क्लिक कर देना। इस पे क्लिक करने के बाद इसका जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो आपके सामने खुल जाएगा। आप देख सकते हैं, आपको यहाँ पर दिख भी रहा होगा आरपीएफ कांस्टेबल और एसआई के पद पर जो फॉर्म भराया था उसका जो है एडमिट कार्ड कॉल लेटर आ चुका है। अब देखिए राइट साइड में आपको चार तरह का ऑप्शन देखने को मिलेगा। सबसे पहला प्रिंट एप्लीकेशन, उसके बाद security status and roll number, मतलब आप यहाँ पे सेकंड वाले ऑप्शन में जाकर अपना रोल नंबर चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या अप्रूवल हुआ है। उसके बाद तीन नंबर में देखिए कॉल लेटर एडमिट कार्ड आपको यहाँ से डाउनलोड करना है। और चार नंबर में कुछ यहाँ पर शेड्यूल बनाया गया है कि आपका एग्जाम कब होने वाला है। तो आपका नाम में जो भी एप्लीकेशन स्टार्टिंग होता है उससे आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कॉल लेटर को किस तरह से डाउनलोड करना है। तो हम कॉल लेटर पर क्लिक करेंगे। कॉल लेटर पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस तरह से पेज ओपन हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर आपको मैं बता दूं, अब देखिए यहाँ पर जो हमारा जोन है सारा जोन का नाम लिखा हुआ है। और ये जोन जो है सबसे पहले मैं बता दूं ग्रुप ई एन एफ आर, तो इसका अभी एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है, मतलब ईस्ट फ्रंटियर रेलवे, मतलब ई ग्रुप का यहाँ पर एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। और और सारे ग्रुप जैसे कि सी आर हो गया, ई आर हो गया, उसके अलावा ईस्टर्न रेलवे का हो गया, नॉर्थ रेलवे का हो गया, साउथ रेलवे का हो गया, तो ये सब का अभी जारी नहीं किया गया। कल इसे जारी कर दिया जाएगा, ऑफिशियली कल जारी कर दिया जाएगा और आज से लेके 10 दिन बाद से इसका एग्ज़ाम शुरू हो जाएगा। तो चलिए अब हम आपको शेड्यूल दिखा देते हैं। आपको एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए क्या करना होगा, आपको अगर मान लीजिए आप ग्रुप ई में भरे थे तो आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर इसका पेज इस तरह से ओपन हो जाएगा, call letter login RPF SRSF। तो यहाँ पर आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है और यहाँ पर आपको डेट ऑफ बर्थ डालना है और जो ग्रुप ई में फॉर्म भरे होंगे यहाँ पर उनका एडमिट कार्ड आ जाएगा और उनको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है। तो सभी जोन का यहाँ पर एडमिट कार्ड अभी जारी नहीं किया गया, पहले ग्रुप ई का जारी कर दिया गया। तो ग्रुप ई में जो लोग आते हैं, ईस्ट फ्रंटियर रेलवे में जो आते हैं वही लोग अभी डाउनलोड कर सकते हैं और अदर जोन के लिए कल 10 दिसंबर 2018 को सभी जोन का जारी कर दिया जाएगा, तो सभी लोग फटाफट डाउनलोड कर सकेंगे। तो चलिए हम आपको शेड्यूल बता देते हैं। मान लीजिए आपका अभी पता नहीं चल पा रहा है कि एडमिट कार्ड आपका अभी डाउनलोड के लिए ऑप्शन नहीं मिला है, तो ग्रुप ई में जिनका भी एडमिट कार्ड आएगा वो लोग तो देख लेंगे। लेकिन अगर आप मान लीजिए साउथ ईस्टर्न रेलवे में भरे हैं या फिर नॉर्थ ईस्टर्न रेलवे में भरे हैं और आप जानना चाहते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होगा, तो हम आपको बता देते हैं कि आप इस तरह से चेक कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होगा। देखिए यहाँ पर आपको राइट साइड में सीबीटी एग्जामिनेशन शेड्यूल लिखा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर सीबीटी एग्ज़ाम शेड्यूल आपको देखने को मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर फेस वन फोर फाइव इस तरह से बनाया गया और देखिए ग्रुप यहाँ इस तरह से दे दिया गया। जैसे कि देखिए ग्रुप ई में जो आते हैं उन लोगों का देखिए बीस बारह दो हज़ार अठारह को एग्ज़ाम होगा और इनका आखिरी डेट होगा तेईस बारह दो हज़ार अठारह, मतलब बीस बारह से लेके तेईस बारह दो हज़ार अठारह तक इनका एग्ज़ाम चलेगा। उसके बाद देखिए ए बी एफ ये सब ग्रुप में जितने लोग फॉर्म भरे होंगे ये सब जोन में, तो उनका एग्ज़ाम जो है सत्रह एक दो हज़ार उन्नीस, मतलब सत्रह जनवरी 2019 से स्टार्टिंग होगा इनका एग्ज़ाम और 25 जनवरी 2019 को इसका एग्ज़ाम ख़त्म हो जाएगा। तो लगभग यहाँ पर आप देख सकते हैं सात आठ दिन, लगभग नौ दिन तक एग्ज़ाम इनका चलने वाला है। उसके बाद देखिए यहाँ पर जोन सी और डी में जो लोग भरे होंगे फॉर्म, उनका 2 फरवरी 2019 से एग्ज़ाम स्टार्ट होगा और उनका 19 फरवरी 2019 तक चलेगा। अब आप जान गए होंगे कि आप कौन सा जोन में भरे थे, A B C D E F, ये सब में से किस में आप भरे थे आप अपना देख लीजिए। अपना जो डॉक्यूमेंट होगा, जो आप फॉर्म का प्रिंट आपके पास अवेलेबल होगा उसमें लिखा हुआ रहता है आप ए ग्रुप में भरे थे, बी में या सी में, डी में, ई एफ किस में भरे थे आप उसमें देख लीजिए और यहाँ पर आप मिला लीजिए आपका एग्ज़ाम कब है। तो इस तरह से आप चेक कर सकते हैं कि आपका एग्ज़ाम कब होने वाला है। और अभी ई ग्रुप का निकाल दिया गया है एडमिट कार्ड, तो जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ उस पर क्लिक करके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही अपडेट दूंगा। अगर वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा और ऐसी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। Take care, bye.